हेलो दोस्तों, welcome back to my channel skill techno channel. आज की इस वीडियो में विद्युत सेवा आयोग उत्तर प्रदेश कॉरपोरेशन यानी कि UPPCL की तरफ से अकाउंटेंट की पोस्टें निकाली गई हैं, जिसकी वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूं। तो आप जानना चाहते हैं फुल डिटेल में तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए बिल्कुल एंड तक देखना। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं UPPCL की तरफ से जो वैकेंसी निकाली गई है वो सहायक लेखाकार यानी कि Assistant Accountant की वैकेंसी है। यहाँ पे ओबीसी के लिए 21 वैकेंसी, एससी के लिए 11 वैकेंसी एंड यहाँ पे एसटी के लिए एक वैकेंसी दी गई है। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ पॉइंट लिखे हैं जिन्हें हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला पॉइंट है कि उपरोक्त व्यक्तियों की संख्या आवश्यकता अनुसार घटाने व बढ़ाने का अधिकार उत्तर प्रदेश कॉरपोरेशन लिमिटेड के पास है, यानी कि इसकी वैकेंसी घटती या बढ़ती है तो ये केवल UPPCL ही डिसाइड कर सकता है। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है एंड इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें है कि आवेदन करने वाले अभ्यर्थी के पास आधार कार्ड अथवा विधि मान्य फोटो युक्त पहचान पत्र का होना अनिवार्य है। अगर आपके पास आधार कार्ड और पहचान पत्र नहीं है तो जल्दी से बनवा लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आधार कार्ड होना बहुत ही आवश्यक है। पहचान पत्र नहीं है तो हो सकता है चल जाए, लेकिन आपके पास आधार कार्ड होना बहुत ही आवश्यक है। इसके बाद जो अगला पॉइंट है कि उपरोक्त पदों पर आरक्षण का लाभ केवल उत्तर प्रदेश राज्य के मूल निवासी को ही अनुमन्य किया जाएगा, यानी कि आप ऑल इंडिया से अप्लाई फॉर्म को कर सकते हैं। इस फॉर्म को जो है आप ऑल इंडिया से अप्लाई तो कर सकते हैं, लेकिन इसके आरक्षण का लाभ केवल यूपी के ही स्टूडेंट को मिलने वाला है। इसके बाद जो अगला पॉइंट है, विज्ञप्ति पद पर आवेदकों की संख्या अधिक होने की स्थिति में ऑनलाइन यानी कि सीबीटी जो परीक्षा होगी एक से अधिक पालियों या दिवसों में कराई जाएगी। अगर यहाँ पे एक दिन में एग्ज़ाम का समापन नहीं हो सकता है तो दो दिन या दो पालियों में हो सकता है करा लिया जाए, लेकिन इसमें उसके बाद जो है नॉर्मलाइजेशन मेथड का उपयोग किया जाएगा। इसके बाद हम वेतन देख लेते हैं। वेतन मैट्रिक लेवल फाइव के तहत जो है आपको उनतीस हज़ार आठ सौ से चौरानवे हज़ार तीन सौ के बीच में प्लस अन्य भत्ते आपको दिए जाएंगे, जो कि उत्तर प्रदेश UPPCL के द्वारा लागू किए जाएंगे। तो यहाँ पे आपको वेतन बहुत अच्छा मिलने वाला है। यहाँ पे उनतीस हज़ार आठ सौ से आपकी स्टार्टिंग होगी और आगे चल के आपको वेतन बढ़ता रहेगा और यहाँ पे अन्य भत्ते भी दिए जाएंगे, तो टोटल आपका वेतन पैंतालीस हज़ार के आसपास हो जाता है। अब थोड़ी बात कर लेते हैं यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, शैक्षणिक की। तो यहाँ पे आपके पास जो है Assistant Accountant की जो पोस्ट निकाली है उसके लिए आप वाणिज्य से स्नातक डिग्री यानी कि आप बीकॉम किए हुए हों। इसके बाद आयु सीमा देख लेते हैं। आयु सीमा की बात की जाए तो 21 से 40 वर्ष के लोग इसमें फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और आपकी एज जो है वो एक सात दो हज़ार बीस से कैलकुलेट की जाएगी। अब बात कर लेते हैं इसके चयन प्रक्रिया की। तो यहाँ पे आपका जो है एक सीबीटी एग्ज़ाम होगा उसी के आधार पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन होने वाला। यहाँ पे देख सकते हैं जो आपका सीबीटी होगा यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, यहाँ पे लिखा है सहायक लेखाकार के पद पर विद्युत सेवा आयोग के माध्यम से सीधी भर्ती हेतु वस्तुनिष्ठ प्रकार की लिखित परीक्षा सीबीटी होगी। लिखित परीक्षा का प्रश्न पत्र दो भाग में होगा। प्रथम प्रश्न पत्र में 50 प्रश्न व द्वितीय प्रश्न पत्र में 150 प्रश्न होंगे। यानी कि आपका सीबीटी दो भाग में होगा। पहला भाग होगा उसमें 50 क्वेश्चन होंगे और दूसरे भाग में आपसे 150 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब देख लेते हैं पहले भाग को। तो पहले भाग में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सीबीटी जो होगा, पहली लिखित परीक्षा होगी तो उसमें D O E A C C के ओ स्तर का कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित यानी कि ओ लेवल के स्तर से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आपसे 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, टोटल 50 नंबर की परीक्षा होगी और इसमें वन बाई फोर की निगेटिव मार्किंग भी है। प्रथम भाग का दूसरा पॉइंट यहाँ पे भी दिया गया है। यहाँ पे लिखा है कि कंप्यूटर ज्ञान की प्रथम भाग की परीक्षा में कम से कम 50% अंक लाना अनिवार्य होगा। यानी कि ये 50 नंबर का जो पेपर होगा इसमें आपको 25 नंबर लाना आवश्यक है। अगर 25 नंबर से कम लेके आते हैं तो इसमें आप डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। इसके बाद जो इसका द्वितीय भाग है, द्वितीय भाग को देख लेते हैं। द्वितीय भाग में आपका जो सीबीटी होगा, लिखित परीक्षा होगी, उसका सिलेबस दिया गया है यहाँ पे। तो उसमें general science and general Hindi से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और अर्थमेटिक्स से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद जो तीसरा यहाँ पे लिखा है पॉइंट इसमें है अकाउंटली accounting and income tax, इसमें अकाउंट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, अकाउंटिंग से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब क्या क्या आपका अकाउंटेंट का सिलेबस है आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंड ये, ये अकाउंटली का सिलेबस है एंड ये अकाउंटिंग एंड इनकम टैक्स का सिलेबस दिया गया है। तो यहाँ पे आप अपने सिलेबस को देख सकते हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं दूसरा पॉइंट क्या है। इसमें क्या है कि एक क्वेश्चन जो है एक अंक का होगा और इसमें आपसे 150 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए आपसे वन बाई फोर की निगेटिव मार्किंग ली गई है। यहाँ पे थर्ड पॉइंट है, इसमें लिखा है कंप्यूटर ज्ञान के प्रथम भाग के प्रश्न पत्र में अर्जित अंक श्रेष्ठ मेरिट निर्धारण हेतु नहीं जोड़े जाएंगे। यानी कि कंप्यूटर ज्ञान का जो पेपर होगा आपका पहला वाला, वो केवल यहाँ पे क्वालिफाई नेचर का रखा गया है, यानी कि केवल आपको 50% उसमें अंक लाने आवश्यक हैं। परीक्षा के स्थान दिए गए हैं, यानी कि एग्जाम सिटी दी गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं परीक्षाएं यथासंभव लखनऊ, मेरठ, आगरा एवं वाराणसी शहर में होगी। अभ्यर्थियों की संख्या के आधार पर अथवा विशेष परिस्थितियों में परीक्षा के स्थान को बदला अथवा घटाया बढ़ाया जा सकता है। तो यहाँ पे इन्होंने चार सिटी के नाम दिए, बताया कि हो सकता है परीक्षा यहीं यहीं हो। लखनऊ, मेरठ, आगरा व वाराणसी में एग्जाम होने के ज़्यादा चांसेस हैं।
इसके बाद बात कर लेते हैं इसके आवेदन शुल्क की। तो आवेदन शुल्क जो है यहाँ पे उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति के लिए सात सौ रुपये और जो पिछड़ा वर्ग के स्टूडेंट हैं उनके लिए यहाँ पे एक हज़ार रुपये। बाकी जो भी विकलांग अभ्यर्थी हैं उनके लिए यहाँ पे दस रुपये का केवल आवेदन शुल्क रखा गया है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे इम्पोर्टेंट तिथियाँ यानी कि इम्पोर्टेंट डेटें क्या-क्या दी गई हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन पत्र पूर्ण करने की तिथि 9 सितंबर से 29 सितंबर दी गई है। नेट बैंकिंग डेबिट कार्ड से जो आप पेमेंट करेंगे उसकी डेट भी सेम डेट है, 9 सितंबर से 29 सितंबर तक आप इसके पेमेंट को जमा कर सकते हैं। इसके बाद ई चालान के द्वारा अगर आप यहाँ पे पेमेंट करते हैं तो आपके लिए जो लास्ट डेट है वो 9 सितंबर से 1 अक्टूबर जो है, यहाँ पे 1 अक्टूबर तक आप इसके ऑनलाइन चालान को जमा कर दीजिए। इसके बाद जो इसकी सीबीटी है, संभावित तिथि अक्टूबर माह के चतुर्थ सप्ताह में दी गई है। तो दोस्तों ये थी आज की इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया है कि UPPCL accountant के लिए जो पोस्टें निकली थी उसकी फुल डिटेल। आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दे, वहाँ पे हम आपके क्वेश्चन का जवाब अवश्य देंगे। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाली बेल आइकन को दबा दें ताकि मैं जो भी नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।